साइंस की क्लास हम पढ़ रहे थे, 9th class का साइंस का पहला चैप्टर हमारे आसपास के पदार्थ का चौथा। तो जो हम पढ़ रहे थे कि क्या पदार्थ अपनी अवस्था में परिवर्तन कर सकता है या नहीं कर सकता। जल का उदाहरण लिया, जल को हमने जो बर्फ है, ठोस रूप है, उसको हमने द्रव्य में चेंज कर लिया। अब बात आती है आगे की अभिक्रिया प्रक्रिया कि हमने जो 0 डिग्री सेल्सियस वाला जल है, क्या कर रहे थे, क्या प्रक्रम था हमारा। बर्फ थी हमारी एक ठंडी बर्फ, 0 डिग्री सेल्सियस से भी क्या थी, कम, ज़्यादा ठंडी थी, माइनस सेल्सियस जिसका टेम्परेचर था, और इसको हमने गर्म किया, बर्फ बनी, बर्फ ही रही और टेम्परेचर बढ़कर 0 डिग्री सेल्सियस हो गया है। और आगे क्या हुआ कि इसको और गर्म किया तो ये जल में चेंज हो गई 0 डिग्री सेल्सियस। यहाँ तक हमने हर चीज़ को पढ़ लिया था। अब 0 डिग्री सेल्सियस वाले जल को हम क्या करते हैं, गर्म करते हैं, और क्या प्राप्त होगा, जल ही प्राप्त होगा, लेकिन इसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा 100 डिग्री सेल्सियस। अब इसको और भी गर्म करते हैं तो ये किस में चेंज हो जाएगा, जल वाष्प के रूप में, और जिसका टेम्परेचर 100 टेम्परेचर। तो अब इस कड़ी का अध्ययन करेंगे हम विस्तृत रूप से। तो अब शुरू करते हैं इस कड़ी को लिखना, लिखेंगे पहले इस कड़ी का अध्ययन करना है हमें। क्या, जल जिसका टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस था, अब इसको क्या किया हमने, गर्म किया और ये चेंज हो गया, जल में ही चेंज हुआ और नाम रख दिया, टेम्परेचर हो गया 100 डिग्री सेल्सियस। अब इसको भी गर्म किया हमने और चेंज हो गया जल वाष्प में और 100 डिग्री सेल्सियस। ये दो प्रक्रम है। फर्स्ट स्टेप, प्रथम प्रक्रम जल से 0 डिग्री सेल्सियस वाले जल से 100 डिग्री सेल्सियस वाले जल में चेंज होना। दूसरा 100 डिग्री सेल्सियस वाले जल से 100 डिग्री सेल्सियस वाले भाप में चेंज करना। गर्म किया हमने इसको, गर्म करने का मतलब उष्मा दी, और जो उष्मा है वो इस प्रक्रम में किसके रूप में जाएगी, गतिज ऊर्जा के रूप में जाएगी, और गतिज ऊर्जा में क्या कर देगी, वृद्धि कर देगी। और गतिज ऊर्जा में वृद्धि होने के फलस्वरूप क्या होगा, टेम्परेचर में ताप वृद्धि होगी।
ताप बढ़ जाएगा। तो इस अवस्था में हमें क्या मिल रहा है? ताप बदल रहा है। अब दूसरी अवस्था में हमने इसको क्या किया? गर्म किया। गर्म करने से क्या मिलेगी? उष्मा मिलेगी। और ये उष्मा किस में चेंज हो जाएगी? उष्मा गुप्त उष्मा के रूप में। और ये गुप्त उष्मा में क्या करे? गुप्त उष्मा के रूप में होगी। और ये गुप्त उष्मा क्या करेगी? अवस्था परिवर्तन करती, अवस्था परिवर्तन करती। और जल है वो जलवाष्प में होगा और तापमान नहीं बदलता, नहीं बदलता। यहाँ पर जो प्रक्रिया हुई इस पूरी प्रक्रम, सेकंड प्रक्रम को, जो प्रक्रिया को क्या कहते हैं? क्वथन कहते हैं। क्या कहते हैं दूसरी प्रक्रिया को? क्वथन या कहते हैं वाष्पीकरण कह सकते हैं, वाष्प बनाना, वाष्पीकरण की प्रक्रिया। ये जो प्रक्रिया हो गई और 100 डिग्री सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस को एक नाम दिया क्वथनांक, नाम दे दिया क्वथनांक। और ये जो गुप्त उष्मा को इसको भी नाम दिया वाष्पीकरण की क्या? गुप्त उष्मा। शॉर्ट टाइप पढ़े। पहले क्वथन क्या है? 100 डिग्री जल सेल्सियस वाले जल का जल अवस्था में चेंज होना, ताप समान रहता है, यानी अवस्था चेंज करना जल से, यानी द्रव अवस्था से ठोस अवस्था, द्रव अवस्था से गैसीय अवस्था वाले प्रक्रम को ही क्या कहेंगे? क्वथन या वाष्पीकरण कहेंगे। और जो क्वथन प्रक्रिया के दौरान जो ताप होता है वो क्वथनांक होगा। और जो गुप्त उष्मा है 1 kg जो जल है वो जो गुप्त उष्मा प्राप्त करेगा वो क्या होगा? वाष्पीकरण की गुप्त। ये शॉर्ट टाइप है। इसकी जो उष्मा होगी वो क्या, जो ऊर्जा होगी क्या होगी? ज़्यादा होगी। और इसकी ऊर्जा क्या होगी? कम होगी। कारण है गुप्त उष्मा। तो अब इसका विस्तृत अध्ययन करते हैं। पहला टॉपिक जो हमारा है कि होता क्या है। हमने इसको उष्मा गर्म किया, गर्म करने से इसको उष्मा मिलेगी और उष्मा मिलने से क्या होगी? उष्मा है वो गतिज ऊर्जा में वृद्धि करेगी और गतिज ऊर्जा में वृद्धि होने के फलस्वरूप जो द्रव्य यानी जल के कणों की गति भी क्या हो जाएगी? कणों की गति क्या हो जाएगी? गति तेज गति हो जाएगी, तेजी से गति करेंगे कण। क्या करेंगे? तेजी से गति करेंगे और एक निश्चित ताप पर पहुंचकर इतनी अधिक ऊर्जा हो जाती है कि इनके मध्य जो आकर्षण बल है वो क्या होता है?
समाप्त हो जाता है, समाप्त हो जाता है। और इस ताप पर क्या होता है, जो जल है वो गैस में बदलना शुरू हो जाता है। तो ये तो चीज़ थी जल किस प्रकार होगा, क्या होगा गर्म करने पर कणों के बीच का आकर्षण बल और भी दुर्बल होता होगा, कणों के बीच की दूरी और भी बढ़ती जाएगी, ये सब प्रक्रम होगा। अब सेकंड प्रक्रम पर बात करते हैं, जो वाष्पीकरण की प्रक्रिया क्या है। वाष्पीकरण क्या है? वाष्पीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें पदार्थ द्रव अवस्था से ठोस अवस्था में बदलता है। वाष्पीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें द्रव पदार्थ गैसीय अवस्था में बदलता है, सॉरी ठोसी अवस्था में नहीं बदलकर गैसीय अवस्था में बदलता है। वाष्पीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें पदार्थ द्रव अवस्था से गैसीय अवस्था में बदलता है, उसे क्या कहेंगे? वाष्पीकरण की प्रक्रिया कहते हैं। अब बात आती है क्वथनांक की। क्वथनांक की बात है, क्वथनांक की क्या डेफिनेशन होगी? क्वथनांक के डेफिनेशन शुरू करने से पहले एक डेफिनेशन आती है, एक डेफिनेशन है वो है वायुमंडलीय दाब। जो वायुमंडल है उसके द्वारा जो दाब समुद्र तल पर लगाया जाता है उसे ही वायुमंडलीय दाब कहते हैं। तो हम जो इसकी परिभाषा सिद्ध करेंगे वो क्या होगी, एक वायुमंडलीय दाब, एक वायुमंडलीय दाब यानी एक ATM दाब पर वह न्यूनतम ताप जिस पर वह न्यूनतम ताप जिस पर क्या होता है, द्रव्य या तो द्रव्य उबलने लगता है, तथा द्रव अवस्था गैसीय अवस्था में बदलती है, द्रव अवस्था गैसीय अवस्था में बदलती है, गैसीय अवस्था में बदलती है, क्या करती है, बदलती है। उस ताप को ही क्या कहेंगे, क्वथनांक कहेंगे। क्या कहेंगे, क्वथनांक कहेंगे। उस ताप को ही क्या कहते हैं, क्वथनांक कहते हैं। न्यूनतम ताप जिस पर द्रव अवस्था उबलने लगती है, द्रव अवस्था द्रव उबलने लगता है, द्रव अवस्था गैसीय अवस्था में बदल जाती है, उस ताप को कहते हैं क्या, क्वथनांक कहते हैं। क्वथनांक का उच्च होना आकर्षण बल को दर्शाएगा, आकर्षण बल की समर्थता एक तरीके से दर्शाते हैं द्रव्य में। तो जल का जो क्वथनांक है वो 100 डिग्री सेल्सियस था, अर्थात 100 डिग्री सेल्सियस को केल्विन में चेंज होंगे तो 100 डिग्री प्लस 273.15 लिखते हैं, लेकिन 1.5 को न मानकर 373 केल्विन 273। तो ये तो जल का क्वथनांक हो गया। अब बात आती है वाष्पीकरण की ऊष्मा। वाष्पीकरण की ऊष्मा 1 kg द्रव्य पदार्थ को स्थिर ताप पर 1 kg द्रव्य पदार्थ को क्वथनांक पर 1 kg ताप को क्या है, 1 kg ताप 1 kg द्रव्य को, डेफिनेशन लिख देते हैं आपके लिए, 1 kg द्रव्य को, 1 kg द्रव्य को क्वथनांक पर द्रव अवस्था से गैसीय अवस्था में बदलने के लिए पदार्थ जितनी ऊष्मा ग्रहण करता है, वह उसकी वाष्पीकरण की क्या होती है, गुप्त ऊष्मा होती है। अब ये तो वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा होती है। अब एक प्रश्न और उठता है गुप्त ऊष्मा से संबंधित। 100 डिग्री सेल्सियस पर भाप के कणों की ऊष्मा ऊर्जा 100 डिग्री सेल्सियस वाले ताप से अधिक होती है। इसका क्या कारण होता है कि 100 डिग्री सेल्सियस पर भाप के कणों में जल के साथ वाष्पन की गुप्त ऊष्मा के रूप में अतिरिक्त ऊष्मा भी होती है। क्या होती है? सो वाष्पीकरण की अतिरिक्त ऊष्मा भी होती है। किसमें? भाप, जो वाष्प होती है उसमें अतिरिक्त ऊष्मा होती है जो गुप्त ऊष्मा के रूप में वह ग्रहण करता है। तो जो भाप है उससे जो हाथ बलेगा, जो गर्म में हाथ बलेगा या जलन होगी वो ज़्यादा होगी 100 डिग्री सेल्सियस वाले जल की तुलना में। अब हमने देखा कि पदार्थ एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदल रहे हैं ताप परिवर्तन से।
तो गर्म करने पर पदार्थ की अवस्था बदल जाती है। क्यों बदल जाती है? गर्म करने पर पदार्थ द्रव अवस्था से द्रव अवस्था में और द्रव अवस्था से गैसीय अवस्था में बदलते हैं, लेकिन सभी पदार्थ ऐसा प्रक्रम नहीं अपनाते। कुछ पदार्थ ऐसे हैं जो बिना द्रव अवस्था में बदले ही ठोस अवस्था से गैसीय अवस्था में बदल जाते हैं और वापस ठोस अवस्था में बदल जाते हैं, या तथा सीधे ही गैसीय अवस्था से द्रव अवस्था में बिना बदले द्रव किस में बदल जाते हैं, ठोस अवस्था में बदल जाते हैं। इसका अध्ययन हम करेंगे कि जो कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जो ठोस से सीधे गैस में और गैस से सीधे ठोस में बदलते हैं, उनके बारे में हम इस अब आगे अध्ययन करेंगे। और क्या है, अब देखिए दो चीज आती है हमारी जो हमने अब अध्ययन करने वाले हैं कि द्रव अवस्था में बिना बदले ही सीधे, एक तो प्रक्रिया है ऊर्ध्वपातन और दूसरी है निक्षेपण। ये दो प्रक्रिया है। कुछ पदार्थ क्या होते हैं, द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ही ठोस अवस्था से सीधे ही गैसीय अवस्था में बदलते हैं, इस प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं। और कुछ पदार्थ द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ही गैसीय अवस्था से सीधे ही ठोस अवस्था में बदलते हैं और इस प्रक्रिया को निक्षेपण कहते हैं। क्या होते हैं जो ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना क्या है, परिवर्तित हुए बिना सीधे ही ठोस अवस्था से गैसीय अवस्था में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? बदलने की प्रक्रिया को क्या कहेंगे हम? ऊर्ध्वपातन कहते हैं। ऊर्ध्वपातन का जो उदाहरण है वो है वो क्या है? कपूर या अमोनियम क्लोराइड कहते हैं जिसे, इसका अमोनियम क्लोराइड NH4Cl ammonium. इसका जो उदाहरण होता है ऊर्ध्वपातन का वो कपूर जिसे कहते हैं अमोनियम क्लोराइड, और ये NH4Cl इसका फॉर्मूला होता है। अब बात आती है निक्षेपण की। क्या है निक्षेपण की डेफिनेशन भी इसी प्रकार, लेकिन गैस व्यवस्था से। द्रव अवस्था में क्या होता है कि द्रवावस्था में नहीं जाता, ठंडा करेंगे कपूर को तो क्या हो जाएगा, वो ठोस अवस्था में चेंज हो जाएगा। द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना सीधे ही गैसीय अवस्था से ठोस अवस्था में बदलने की प्रक्रिया को निक्षेपण कहते हैं, सॉरी निक्षेपण कहते हैं, निक्षेपण कहते हैं। ये ऊर्ध्वपातन और निक्षेपण एक दूसरे के थोड़े से विपरीत होते हैं। तो हमने इस वीडियो में देखा कि ऊर्ध्वपातन क्या है कि ठोस अवस्था से पदार्थ द्रव अवस्था में न बदलकर सीधा ही गैसीय अवस्था में बदलता है। इसके लिए उदाहरण है जो कपूर है, अमोनियम क्लोराइड है, और कुछ पदार्थ होते हैं जो द्रव अवस्था क्या होते हैं, गैसीय अवस्था से द्रव अवस्था में न बदलकर सीधे ही किस में बदलते हैं, ठोस अवस्था में। ऐसे पदार्थ निक्षेप, इस प्रक्रिया को निक्षेपण कहते हैं। तो ये चीज़ हमारी हो गई। अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत है तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। वैसे ऐसी कोई भी चीज़ छोड़ी नहीं गई है जो आपके सिलेबस में है और आपको बताई गई न हो। तो धन्यवाद।